हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि उम्मीद से बेहतर होंगे। तो आज हम लोग बात करेंगे Zack Snyder's justice league के बारे में। तो डिटेल में बात करने से पहले जानते हैं कि justice league के हिस्ट्री के बारे में जानते हैं थोड़ा। देखो अभी आपने मूवीज के नाम सुनेंगे जैसे कि Batman and Superman, justice League 2017 में जो आई थी, और उसके बाद उसका एक डायरेक्टर्स अनकट वर्जन भी आ गया। तो ये सारे मूवीज पहले मैं आपको बताता हूँ कि क्यों आए करके। देखो अभी एक्चुअली क्या हो गया कि ये जो मूवीज है ये मूवीज बॉक्स ऑफिस पर ज्यादा चली नहीं। इसका रीजन एक ये है कि जब ये मूवीज जैक स्नाइडर ने बनाया, now see Zack Snyder is a very talented director. अगर आप उसके मूवीज देखो जैसे कि 300, वंडर वुमन और एक्वामैन, तो ये सारे मूवी मतलब एकदम मतलब टॉप क्लास मूवीज है। तो ये आ, ये Batman and Superman, Justice League, director's uncut version, ये सब क्यों आए और क्यों नहीं चले, इसके पीछे एक मेन रीजन ये है। मूवी रेडी करने के बाद फिर क्या हो रहा था कि स्टूडियोज बोल रहे थे कि ये एक घंटे या वन एंड हाफ आवर का होना चाहिए या दो घंटे का होना चाहिए या इतना टाइम लिमिट के अंदर होना चाहिए, फिर ये थोड़ी स्टोरीज में यहाँ पे थोड़ा चेंज होना चाहिए, ये थोड़ा मतलब एफेक्ट्स में इधर ये चेंज होना चाहिए। तो काफ़ी सारा इंटरफेरेंस होने के प्रॉब्लम मतलब ये क्रिएट कर रहा था उसमें कि मूवी को मतलब एक फील नहीं आ रहा था, जो प्रॉपर फील आना चाहिए। मतलब जो बंदे ने मतलब अभी एक डायरेक्टर सोच रहा है कि मुझे ये चीज ऐसा बनाना है, तो वो चीज वैसा बन नहीं पा रहा था। तो इससे क्या हो रहा था कि जो एक्चुअल प्रोडक्ट वो बन ही नहीं रहा था। तो इसके वजह से ये मूवीज अल्टीमेटली ना डायरेक्टर को पसंद आया और ना ही ऑडियंस ने इस मूवीज को पसंद किया। तो फिर अब भी ये लोग क्या कर, ने टोटल कंट्रोल दे दिया कि मतलब तुम ही बनाओगे और प्रॉपर तुम्हारा फॉर्मेट में बनाओगे और इसमें कोई इंटरफेरेंस नहीं होगा। तो अभी क्वेश्चन ये आता है कि क्या जो मूवीज अभी आएंगे तो जो पुराने मूवीज थे उनका फुटेज मिक्स करके एक नया मूवी बना के देंगे, क्या टोटली रीशूट करके कुछ नया प्रोडक्ट हम लोग को देखने मिल रहा है? ऐसे नहीं है कि मतलब पुराना फुटेज यूज करके मतलब कोई मिक्स मैच करके आ, कुछ मतलब बना के देने वाले वो लोग नहीं, मूवी प्रॉपर शूट होने वाले और प्रॉपर शूट होके डायरेक्टर का जो थॉट प्रोसेस है वही उसमें। इसका मतलब ये है कि ये जो वर्जन आएगा अभी, this will be a uncompromised version of Zack Snyder. अभी justice league टीम को तो आप जानते होंगे, justice league टीम में सिक्स कैरेक्टर्स है। सिक्स कैरेक्टर्स जो है Superman, Batman, Wonder Woman, Flash, Aquaman और साइबॉर्ग। तो ये टीम है और ये टीम फाइट करती है स्टेफन वुल्फ और डार्क सीड के साथ, जिनका मतलब मेन मोटो होता है कि यूनिवर्स को डिस्ट्रॉय करना। मूवी का स्टोरी लाइन कुछ ऐसा है कि सुपरमैन का अल्टीमेट सेक्रीफाइस के बाद बैटमैन एक टीम बनाता है जिसका मोटो होता है कि डार्क सीड और स्टेफन के साथ फाइट करके इस यूनिवर्स को बचाने के लिए। और इस पर क्या होता है कि बैटमैन को फिर समझ में आता है कि उसका टीम इनके साथ कुछ वीक हो रहा है और किस तरीके से वो लोग फाइट करके मतलब यूनिवर्स को बचाता है, is the story all about. तो the trailer was really good, मतलब मुझे ट्रेलर काफी अच्छा लगा और uh, मुझे लगता है कि इसमें कुछ uh, अलग हटके कुछ होगा, क्योंकि uh, जो जितने सारे मूवीज अभी मैंने देखे हैं फिलहाल जैक स्नाइडर के, और ये जो ट्रेलर देखा है, ये ट्रेलर ही मुझे वो सारे मूवीज के ऊपर भारी uh, मतलब नजर आया है। तो this movie might be very good for specially for Superman fans like me, because I too am a very great Superman fan. तो लेट्स वॉच आउट कि uh, किस तरीके से ये मूवी होगा। स्टे इन टच। आज के वीडियो में इतना ही। Till we meet again, take care.